हेलो शुटन स्वागा थे आपका हमारी यूट्व चैनल पर पिच्छी क्लास में आप लोगो टेंस के बारे में पढ़ाय गया था यानि टेंस पूरी तरह से कंप्लीट कर दिया गया था और आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करेंगे भॉयस से ठीक है तो भॉयस स्टार्ट कर अधिक नहीं करोगे तब आपका व्यस क्लियर नहीं हो पाएगा ठीक है तो आप लोगों को क्या करना है घर पर जा करके नोट्स निकाल करके और जीतने भी मैंने टेंस पढ़ाया उस टेंस को एक पर फीर से आप लोग रिभाइश कर लेंगे ठीक है तब तक हम लोग आज स्टार्ट करते हैं ठीक है स्टार्ट करते हैं आज की टॉपिक वाइस है तो वाइस का मतलब होता क्या है ठीक है वाइस का मतलब होता है वाच्य हिंदी में इसको क्या कहाता है वाच्य कहा जाता है ठीक है और वाइस का वाइस का जो हमारा प्रत्मिक्ता है वह इंग्लीज क हर एक फॉर्मेट में है ठीक है हर एक जगह पर आपको वाइस चाहिए रीडिंग हो एस्पोकेन हो राइटिंग हो तिना या आप किसी विग्जाम की विवाद करते हो चाहिए क्या है डिमांड है ठीक है जिसको अपनों ध्यान से पढ़ेंगे ठीक तो सबसे पहले इसका डिफिनेशन देखते हैं कि इसका डिफिनेशन क्या होता है वाइस का टिक तो इवाइस इदा फॉर्प अफिवर which denotes the subject performs any work or effected is called वाइस का रहा है कि वाइस एक ऐसा फॉर्म होता है भार्व का जो हमें यह बतलाता है कि subject कोई कार्ज कर रहा है या subject पर ही कुछ घटित हो रहा है या तो subject कोई कार्ज करता है या subject पर ही कुछ घटित होता है तीना इस प्रकिरिया को क्या बोलते हैं हम लोग वाइस बोलते हैं तो वाइस को हम लोग कितने भागों में जानते हैं दो भागों में यह जो वाइस होता है यह डिवाइड हुए ह एक भाग के नाम मोद जानते है active voice जिसको लोग बोलते कर्तरी वाच यह और दूसरी voice का नाम है passive voice जिसको लोग कर्म वाच ठीके तो कर्तरी वाच कहने से मालुम पड़ता है इसमें क्या होगी कर्ता की परधानता होगा इस subject की priority होगी subject को यहां पर work होगा ठीके तुदिसका है e诅से ड़ीओ एक्टिभ डख सकते हैं सब्सक्राइब ऐस इंवीच सब्ट्ट परक। पनेवऑ ऐसे कई करता है उसको क्या ऑलते हैं कि सब्जक करता है कि यहलों किया जैसे यहाँ पर जो करने काम करता है तो आप बोल सकते हो ना कि एक टिप और इस संटेंज में जो subject है में काम कर रहा है निकी प्यार करने का राम कर रहा है इसलिए यहाँ पर क्या हो गया राम लफ सीता यक्टी वास हो गया ठीक है उसके बाद होता है passive voice कर्मवाच्य ठीक तो कर्मवाच्य में क्या होता है जैसे यहाँ पर subject के परधनता होता है वहाँ पर अभी के परधन होता है जो कार्ज होता है वो उसी के उपर घटित होता है जैसे अब देख सकते हैं पहले इसका डिफिनेशन देखिए एक वाइस इन वीच ऑब्जिक्ट परफॉर्म्स एनी वर्क करा है कि ऐसा वाइस जिसमें अबजिक्ट कोई कार्ज को करता है और सब्जिक्ट उसको क्या कहा याता है पैसिब वहस करते हैं अब जेक्ट सकते हो एक्जामपल के रोग विवड्वयराम यहाँ यहां करने है अबजिक्ट कर दो नहीं किया तुर्वार कि यानि प्यार की जाती है किसके दोरे प्यार काज की आती है। राम के दुआरा, राम पर जो, subject था, यहाँ पर राम वहाँ आपकर करके पर क्या हो गया, जभा तो आप clarity समझ गय होंगे, कि Active voice में क्या होता है, subject की परधानता होती, subject को इकार्ज करता है, और passive voice में क्या होता है, subject कोई काम नहीं करके, बलकि subject पर ही कोई कार घटित होता है या आप बोल सकते हो इसमें object की परधानता हो उसको passive voice बोलेंगे ठीक है तो ये तो आपका clear हो गया चलिए अब इसके बाद हम लोग पढ़ते हैं रूल्स फॉर चेंजिव यानि एक्टिव से पैसिव वाइस में चेंज करने का नियम ठीक है एक्टिव वाइस से पैसिव वाइस में कैसे चांज किया जाता है तो सबसे पहले आप पॉइंट लिख लीजिए, पहला पॉइंट आप लिख सकते हैं, लिखिए एक्टीब वाइस के सब्जिक्ट को पैसीब वाइस का अब्जिक्ट बना दिया जाता है, एक्टीब वाइस के सब्जिक्ट को पैसीब वाइस का अब्जिक्ट बना दिया जाता है, ठीक, रूल नमर दूसरा लिख लिजिए, रूल नमर दूसरा लिख लिजिए, पैसीब वाइस में, पैसीब वाइस में, सब्जिक्ट, नमबर और पर्शन के अउनसार, हेल्पिंग भर्ब का परियोग किया जाता है, हेल्पिंग भर्ब का परियोग किया जाता है, हेल्पिंग भर्ब का परियोग किया जाता है, यदि संटेंस में, यदि संटेंस में, संबड़ी, नोबड़ी, एवरीबड़ी, समवन, नोवन, नोवन, देए, पीपूल, एटी से हो तो, एटी से हो तो, इसका लोप हो जाता है, यानि कहने का मतलब कि संबड़ी, नोबड़ी, एवरीबड़ी, समवन, नोवन, यगर संटेंस से स्टार्ट करते हैं, तो पैसे भाइस में इसको हम लोग क्या कर देते हैं, हटा देते हैं, ठीक है, नेक्स्ट रूल लिख लीजिए, यदी, यदी संटेंस, यदी संटेंस कोई पुर्णाउन से स्टार्ट हो तो, यदी संटेंस कोई पुर्णाउन से स्टार्ट हो, यहीं संटेंस कोई पुर्नाउंस से स्टार्ट हो तो नुमिनेटिव केस को क्या करते हैं? अब्जेक्टिव केस में चेंज कर देते हैं नुमिनेटिव केस को अब्जेक्टिव केस में चेंज कर देता है जैसे देखिए इसकी आई है यहीं पुर्णाउन है आई का यह चुकी क्या है नुमिनेटिव केस है आई क्या है नुमिनेटिव केस है नुमिनेटिव केस और यह हो जाग आपका अब्जेक्टिव केस अब्जेक्टिव केस ठीक है तो आई है आई का अब्जेक्टिव केस में क्या हो जाता है? मी हो जाता है वी का अब्जेक्टिव केस में क्या हो जाता है आवर हो जाता है ठीक है यू का अब्जेक्टिव केस में क्या हो जाता है यू हो जाता है ही का अब्जेक्टिव केस में क्या हो जाता है हीम हो जाता है किYes C objective case में क्या हो जाता है और मरी Yeet का dość होता है और दी chilika objective कि exclusively क्यों क्यों हो जाता है दें और कि अक्म अगर एक्टिफ वायस में तर ज़िए रह तो पैसी वायस को क्या करेंगे इसमें चेंदि करनेंगे ठीक है और लास में लिखिए और इसके बाद बाई का परियोग बाई का परियोग और सक्ता उनसार किया जाता है बाई का परियोग और सक्ता उनसार किया जाता है खिए यह आपका बेसिक मतलब की नौलेज था वुएस के बारे में है और कल से हम लोग प्रती दीन एक टेंस को वुएस के रूप में रुप में अलग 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 तरिके से सिखेंगे आज के इस च्लास में इतना हैं कल मिलते हैं हम लोग एक नए टॉपी के साथ तब तक लिए धन्यवाद